Hello Friends, मेरा नाम है संदीप सिंह, आप देख रहे हैं Chartered Wisdom. अभी तक हम e-way bill के रूल्स और e-way bill का live demo हम देख चुके हैं, कैसे e-way bill generate होगा। आज बात करेंगे SMS के ज़रिए आप 1 मिनट में बिना इंटरनेट के कैसे e-way bill generate करेंगे, क्या होगा format, किस नंबर पे आपको देना होगा और कैसे उसका प्रोसीजर रहेगा। तो सबसे पहले आपको ओपन करना होगा e-way bill का पोर्टल, जिसमें हम अपना नंबर रजिस्टर करेंगे और नंबर रजिस्टर करने के बाद फिर हमें इंटरनेट की ज़रूरत नहीं होगी, हम सीधे अपने नंबर से एक SMS करेंगे और उसके ज़रिए e-way bill generate हो जाएगा। तो सबसे पहले करना पड़ेगा हमें यहाँ पर लॉगिन, और लॉगिन कैसे करना है ये हम पिछली वीडियो में देख चुके हैं। मैं अपना यूज़र नेम पासवर्ड बना चुका हूँ, मैं उसको कर देता हूँ एंटर। सो मैंने कर लिया है e-way bill portal में लॉगिन, और आप सामने यहाँ देखेंगे एक बॉक्स में लिखा आ रहा है कि अगर आप चाहें तो आप इसकी एंड्रॉयड एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं और उसके ज़रिए भी e-way bill generate कर पाएंगे। लेकिन आज हम सिर्फ SMS के ऊपर बात कर रहे हैं। transporter के लिए अलग प्रोसीजर होगा और अगर आप GST में रजिस्टर्ड पर्सन है एज अ supplier आपके लिए अलग प्रोसीजर होगा। तो सबसे पहले हमें करना पड़ेगा अपने नंबर को रजिस्टर। रजिस्ट्रेशन में जाएंगे और यहाँ आप देखेंगे फॉर SMS, इस पर सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर आपकी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर मेंशन करेगा। सेंड OTP पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमें OTP enter करना पड़ेगा। अब यहाँ पर एक चीज़ इम्पॉर्टेंट है जो आप देखेंगे, only one mobile number can be registered against each user, यानी कि एक मोबाइल नंबर दो यूज़र के लिए नहीं हो सकता, क्योंकि e-way bill आप जब जनरेट करने जाएंगे तो जनरेट नहीं होगा अगर वो सेम नंबर दो जगह रजिस्टर्ड होगा। तो इसीलिए अगर आप एक यूज़र हैं तो अपने लिए एक नंबर रखिए। तो अब आप यहाँ से अपना मोबाइल नंबर रजिस्टर करेंगे और उसके बाद आपको क्या SMS send करना होगा वो देखते हैं। सो आप सामने देख रहे हैं format of SMS request. सबसे पहले आपको लिखना है EWBG। अगर आप GST में रजिस्टर्ड पर्सन है, transporter के लिए आगे देखेंगे। अभी बात कर रहे हैं आप GST में एक एज अ supplier एक रजिस्टर्ड पर्सन है, आपको मेंशन करना होगा EWBG। Trend type क्या होगी, ये भी हम सारा इनका मीनिंग समझेंगे, एक बार देख लेते हैं। Recipient, GSTIN, pin code, invoice number, invoice date, total value, HSN code, approximate distance कितना है और व्हीकल का नंबर क्या है। तो यहाँ पर आप अगर ट्रेंड टाइप देखेंगे यानी कि ट्रांजैक्शन किस तरीके की है, अगर आप सेल्स कर रहे हैं तो आप सिलेक्ट करेंगे OSUP outward supply, अगर आप एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो OEXP, अगर आप जॉब वर्क को दे रहे हैं तो OJOB, यानी कि अलग अलग ट्रांजैक्शन के लिए 4 डिजिट के कोड्स बने हैं, आपको इन्हें मेंशन करना होगा। तो आप यहाँ से सारे कोड्स देख सकते हैं आपके लिए कौन सा एप्लीकेबल होगा। लेकिन अगर आप सेल्स कर रहे हैं तो आपके लिए जनरली एप्लीकेबल होगा OSUP यानी कि आउटवर्ड सप्लाई।
इसके बाद आपको एंटर करना पड़ेगा रिसिपिएंट GSTIN, यानी कि जो पर्सन गुड्स को रिसीव कर रहा है उसका GST number. अगर वो सामने वाला पर्सन अनरजिस्टर्ड है तो आपको मेंशन करना पड़ेगा कैपिटल में URP। EWBG मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। E-way bill generation ये आपको मेंशन करना ही करना है जब भी आप e-way bill generate करेंगे। सबसे पहले डिलीवरी पिन कोड यानी कि प्लेस ऑफ डिलीवरी का पिन कोड क्या होगा, इनवॉइस नंबर और इनवॉइस डेट का फॉर्मेट जो आप अभी स्क्रीन पर देख रहे हैं वही होगा। DD यानी कि डेट आएगी, फिर मंथ और फिर ईयर आएगा। टोटल वैल्यू का मतलब है यहाँ पर इनवॉइस वैल्यू यानी कि taxable value plus tax amount, और बिल वैल्यू वहां पर एप्लीकेबल होगा जहां पर बिल ऑफ सप्लाई एप्लीकेबल होता है, जैसे एग्जेम्प्ट आइटम अगर आप ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं। HSN code mention करना कंपलसरी है, कम से कम 2 डिजिट का HSN code आपको मेंशन करना होगा। यह है SMS का फॉर्मेट। तो आपको SMS करना है 9731979899 पर। फॉर्मेट आप अगर देखेंगे तो सबसे पहले हमने लिखा है EWBG, e-way bill generation, OSUP यानी कि हमारी ये आउटवर्ड सप्लाई, रिसिपिएंट का GST number 15 digit का GST number, और ये नंबर अगर आपने मेंशन किया गलत तो आपका e-way bill generate नहीं होगा, इसलिए आपको ध्यान से मेंशन करना है। सामने वाला पर्सन अगर अनरजिस्टर्ड है तो आपको इसकी जगह लिखना है URP। फिर उसके बाद हमने मेंशन किया है पिन कोड, और पिन कोड आपका नहीं, जहां पर गुड्स डिलीवर हो रहे हैं उस प्लेस का। इनवॉइस नंबर 546, डेट का फॉर्मेट जैसे अभी हमने डिस्कस किया था। और यहाँ आपको एक चीज़ ध्यान देनी है, जब आप लिखेंगे टोटल इनवॉइस वैल्यू तो आपको यहाँ पर डेसिमल प्लेस में लिखना है, यानी कि 2 डेसिमल प्लेस तक वैल्यू लिखनी है। जैसे यहाँ पर आप देखेंगे जो इनवॉइस वैल्यू है वो है 75,000, तो यहाँ पर लिखा है 75,000.00, तो आपको भी इसी तरीके से लिखना है। 61 है HSN code. For example मैं क्लोथ कपड़े एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट करवा रहा हूँ तो वहां पर मैं HSN code दे रहा हूँ 61। 87 है अप्रोक्सीमेट डिस्टेंस, मुझे लगता है कि यहाँ से उस प्लेस का प्लेस ऑफ डिलीवरी है वहाँ का लगभग डिस्टेंस कितना होगा, और उसके बाद व्हीकल का नंबर मैंने यहाँ पर मेंशन कर दिया है। अगर व्हीकल का नंबर आपको नहीं पता है तो फिर transporter जनरेट करेगा या आप transporter से पूछ सकते हैं और उसके जरिए जनरेट कर पाएंगे। अगर हम ट्रांसपोर्टर्स के लिए देखें तो उनके लिए प्रोसीजर थोड़ा सा डिफरेंस है। उनको सेम नंबर पे SMS करना है और स्टार्टिंग में उनको लिखना पड़ेगा EWBT। ये एप्लीकेबल होगा ट्रांसपोर्टर्स के लिए। ट्रेन टाइप सिमिलर जो हम पहले देख चुके हैं किस तरीके की ट्रांजैक्शन है।
supplier का GST number पहले आएगा, फिर रिसिपिएंट का GST number आएगा, डिलीवरी पिन कोड जहां पर डिलीवर हो रहा है, invoice number, invoice date same format में, टोटल वैल्यू उसी तरीके से 2 डेसिमल प्लेस तक, HSN code mention होगा और अप्रोक्सीमेट डिस्टेंस और व्हीकल का नंबर। तो ये थी आज की वीडियो जिसमें हमने सीखा SMS के जरिए कैसे हम e-way bill generate कर पाएंगे। अगर आपको है अभी भी कोई डाउट तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, अपना फीडबैक दें, या अगर आप करना चाहते हैं मुझसे बात तो आप ईमेल करिए charteredwisdom@gmail.com पे, अपनी प्रॉब्लम लिखिए और अपना मोबाइल नंबर या किसी भी तरीके का कॉन्टैक्ट डिटेल्स दीजिए, जिससे कि जैसे मुझे वक्त मिलेगा मैं आपको कॉन्टैक्ट करने की कोशिश करूंगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो आप ज़रूर इसे लाइक और शेयर करें। Stay blessed, stay connected.